हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों, हम लोग bpsc का प्रीवियस ईयर का जो प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं उसमें आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर तीन को करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग दो प्रैक्टिस सेट समाप्त कर चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों, यह प्रैक्टिस सेट एक सुबह में और एक शाम में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोस्तों, यह प्रैक्टिस सेट जो है यह आपको bpsc का जितना भी एग्जाम हुआ है उसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का हम लोग प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। आज हम लोग पैंसठवीं और छियासठवीं जो bpsc का एग्जाम हुआ है उससे हम लोग जो बिहार सामान्य ज्ञान से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा हुआ है उसका आज हम लोग प्रैक्टिस सेट करेंगे। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करना ना भूलें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, देख लीजिए आपको यह bpsc छियासठवीं जो कि री एग्जाम हुआ था चौदह दो दो हज़ार इक्कीस, उसी का प्रश्न लेकर हम आए हैं। पहला क्वेश्चन आज का हो जाएगा, कह रहा है कि बिहार का कौन सा शहर जो है वह पांच पहाड़ियों से घिरा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। इसका राइट आंसर हो जाएगा राजगीर, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया है, इसलिए इसका right answer option number E हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो में आपको कह रहा है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस राज्य से थे। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको बिहार राज्य से थे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में कह रहा है कि बिहारी छात्र सम्मेलन का सोलहवां अधिवेशन कहाँ हुआ था। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको हजारीबाग में हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दिए हैं, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में आपको कह रहा है कि बिहार के चिरांद नामक पूरा स्थल की प्राचीनतम संस्कृति है। चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको नौ पाषाणिक संस्कृति है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, बिहार में जो भी एग्जाम होने वाला है उसके लिए यह प्रैक्टिस सेट बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपको कह रहा है कि बाबा ठाकुर दास ने पटना में किस सोसाइटी की स्थापना की थी। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रामकृष्ण मिशन सोसाइटी की स्थापना की थी। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः में आपको कह रहा है कि स्वतंत्रता पश्चात बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन बना था।
छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जयराम दास दौलत राम जो थे वह स्वतंत्र स्वतंत्रता पश्चात जो थे वह बिहार के प्रथम राज्यपाल बने थे। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात में कह रहा है कि वर्ष 2011 में बिहार के कितने जिलों में 10 लाख से कम जनसंख्या थी? सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन जिलों में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि बिहार में निम्नलिखित में से किस अनाज का प्रति हेक्टेयर उत्पादन सबसे अधिक है? आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मक्का जो है इसका मक्का जो है इस अनाज का प्रति हेक्टेयर उत्पादन जो है सबसे अधिक है, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको कह रहा है कि बिहार में मछली उत्पादन करने वाले अग्रणी जिले हैं। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मधुबनी और दरभंगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस में आपको कह रहा है कि उत्पादन क्षेत्र की दृष्टि से बिहार में शीर्ष श्रेणी यानी कि रैंकिंग की दालें कौन सी है? दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मूंग और मसूर। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कह रहा है कि बिहार में गन्ना उत्पादन में अग्रणी जिला है। ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पश्चिम चंपारण। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में कह रहा है कि बिहार के किस जिले में सबसे अधिक नहर सिंचित क्षेत्र है? बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये आपको रोहतास जिला जो है वह बिहार के सबसे अधिक नहर सिंचित क्षेत्र है, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह में आपको कह रहा है कि बिहार, बिहार के वे जिले कौन से हैं जिनमें 2001 और 2011 में क्रमशः सबसे कम ग्रामीण महिला साक्षरता दर थी। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि किशनगंज और सहरसा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह में कह रहा है कि कुंवर सिंह जगदीशपुर में कब प्रविष्ट हुए? चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 22 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कह रहा है कि 1904 ईस्वी में देवघर में गोल्डन लिंक की स्थापना, ब्रिटिश का बहिष्कार और आपको स्व स्वदेशी आंदोलन के प्रगति के लिए की गई। 1904 ईस्वी में देवघर में गोल्डन लिंक की स्थापना, ब्रिटिश का बहिष्कार और स्वदेशी आंदोलन की प्रगति के लिए की गई। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बिहार में।
क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि सन 1875 ईस्वी में बिहार हेराल्ड आरंभ किया गया था। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बाबू गुरु प्रसाद सेन ने किया था। Option number C right answer हो जाएगा। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर जरूर करें। सत्रह नंबर में कह रहा है कि बिहार में प्रथम समेकित चेक पोस्ट कब स्थापित किया गया था। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आपको 2018 ईस्वी में स्थापित किया गया था। हम लोग नेक्स्ट अब देख लेते हैं। इसमें आज हम लोग दो प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं, जो कि ये दूसरा प्रैक्टिस सेट हो जाएगा। ये आपको पैंसठवीं BPSC यानी कि पंद्रह दस दो हज़ार उन्नीस का जो एग्जाम हुआ था उसका हम लोग प्रैक्टिस सेट करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, कह रहा आपको कि कश्मीर घाटी के अंतिम मुस्लिम शासक यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल सम्राट अकबर के द्वारा बिहार में निर्वासित किया गया था, का दफन है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नालंदा में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है कि बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन क्या है। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि blissful Bihar. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन में कह रहा है कि बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बारह जो है, बारह जिले की संख्या है बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है। चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको भीम बांध है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च लिंगानुपात दर्ज किया गया है, जो कि आपको यह वी वी आई क्वेश्चन है और यह हर एक एग्जाम में रिपीट हुआ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गोपालगंज। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा है। छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह एक पश्चिमी चंपारण है, जो कि आपको अधिक घने पतझड़ वाले क्षेत्र से घिरा है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, सात में आपको कह रहा है कि बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पटना जिले में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, कह रहा है कि भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महादेव लाल सराफ जो थे वह आपको भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किए थे। Option number B right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि सन उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राहुल सांकृत्यायन जो थे यह आपको अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किए थे उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस में आपको कह रहा है कि बिहार में सर्च लाइट समाचार पत्र के संपादक कौन थे? दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मुरली मोहन प्रसाद जो थे यह आपको सर्च लाइट समाचार पत्र के संपादक थे। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कह रहा है कि सन 1931 में बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फूलन प्रसाद वर्मा के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में कह रहा है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आपको कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह में आपको कह रहा है कि असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्वामी विद्यानंद के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, कह रहा है कि आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आपको सच्चिदानंद सिन्हा जी को आधुनिक बिहार का निर्माता माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपको कह रहा है कि बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया? पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपको कह रहा है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की? सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आपको सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में स्थापित की थी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपको कह रहा है कि बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया? सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि श्री कृष्ण सिंह के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जोन है, रोहतास जोन है, या आपको धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आज का अंतिम क्वेश्चन आपका हो जाएगा, कह रहा है कि बिहार दिवस का क्या महत्व है जो हर 22 मार्च को, हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है।
उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1912 में बिहार की बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होने को याद करने के लिए मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको bpsc का जितना एग्जाम हुआ है उसी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम लेकर आए थे। यह आपको प्रैक्टिस सेट नंबर तीन था। इससे पहले हम लोग दो प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करना ना भूलें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।